हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। वैसे तो Israel और Iran के बीच में रिलेशन 1979 से ही खराब है, लेकिन अगर हम बात करें रीसेंट एस्केलेशन का, तो इसी महीने के शुरुआती दिनों में Damascus सीरिया में Israel ने Iran के कॉन्सुलेट पे अटैक किया, जिस अटैक में Iran के सात हाई रैंकिंग ऑफिशियल्स की जान जाती है। उसके बाद Iran के Supreme Leader Ali Khamenei, उनका स्टेटमेंट आता है जहां पे वो ये कहते हैं कि इस अटैक का बदला लिया जाएगा। और उसके बाद इसी महीने के तेरह तारीख को Iran अटैक करता है Israel पे, जिसके बारे में ये कहा गया कि ऑलमोस्ट 99% जो रॉकेट्स या missiles थे उसे इंटरसेप्ट करके डिफ्यूज कर दिया गया। लेकिन अब बहुत सारे एक्सपर्ट्स ये कह रहे हैं कि Iran को मालूम था कि Israel उसके missiles को या रॉकेट्स को इंटरसेप्ट कर लेगा, और उसके साथ ही बहुत सारे ऐसे यूरोपियन मीडियाज हैं जो Iran को बहुत ही नेगेटिव तरीके से दिखाते हैं और साथ में इनके जो कैपेबिलिटीज है उसको भी काफी कम करके आंका जाता है। इस वीडियो में हम कुछ लिमिटेड एग्जाम्पल्स की मदद से दो चीजों के ऊपर फोकस करने वाले हैं। सबसे पहला हमारा फोकस पॉइंट रहने वाला है कि Iran को यह कैसे मालूम था कि Israel उसके ऑलमोस्ट सभी missiles को इंटरसेप्ट कर लेगा, और दूसरी बात, Iran को कम करके आंकना कहीं से भी सही नहीं है। इस वीडियो में आगे बढ़ूं इससे पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। सबसे पहले इस मैप की मदद से हम समझते हैं कि आखिर में Iran को यह क्यों मालूम था कि अगर वो Israel के ऊपर अटैक करेगा तो इसके ऑलमोस्ट 99% जो missiles या रॉकेट्स हैं उसे इंटरसेप्ट कर लिया जाएगा। सबसे पहली बात कि ऑलमोस्ट मिडिल ईस्ट में सारे देश हैं जिनका रिलेशन Israel और यूएसए के साथ काफी अच्छा है, और उसके बाद अगर Iran को Israel के ऊपर अटैक करना है तो कहीं ना कहीं उसे जो आस पड़ोस के देश है यानी कि Iraq, Syria, Lebanon, Jordan, Kuwait, इन सब का एयर स्पेस यूज करना पड़ेगा, क्योंकि इन सभी देशों का जो रिलेशन है वो काफी अच्छा है Israel और यूएसए के साथ। तो चांसेस 100% था कि अगर Iran इन सब देशों को ये बताएगा कि वो अटैक करना चाहता है Israel के ऊपर, तो ये सारे देश जो वो इंफॉर्मेशन था उसको डेफिनेटली पास ऑन करते हैं यूएसए और Israel को। तो सवाल है कि अगर Iran को ये मालूम था तो फिर अटैक ही क्यों किया गया? क्योंकि Iran के Supreme Leader Ali Khamenei, उनका ऑफिशियल स्टेटमेंट आ गया था कि Iran इस अटैक का बदला लेगा, यानी कि जो Damascus सीरिया में कॉन्सुलेट पे अटैक हुआ था उस अटैक का Iran बदला लेगा। तो अगर किसी भी देश का Supreme Leader या कमांडर ये कहता है ऑफिशियली कि इस अटैक का बदला लेगा और किसी भी तरीके से अगर वो अटैक नहीं करता है तो उस लीडर का उस देश में जो इमेज है वो काफी गिरेगा, और ये चीज कोई भी लीडर कभी भी एक्सेप्ट नहीं करेगा। और एग्जैक्टली हुआ भी यही, Iran ने अटैक भी कर दिया, यूएसए, सऊदी अरेबिया, यूएई, जॉर्डन ये सब मिलके सपोर्ट भी किए Israel को, और कहीं ना कहीं बहुत सारा जो दबा हुआ मुद्दा था वो भी पब्लिक डोमेन में आ गया। कहने का मतलब है कि जब ये मालूम पड़ा जॉर्डन के लोगों को कि वो Israel को सपोर्ट कर रहा है उनकी सरकार, तो वहां पे भी कुछ थोड़े बहुत प्रोटेस्ट हुए। वैसे ही कुछ देखा गया सऊदी अरेबिया और यूएई में। हालांकि यहाँ से कोई रिपोर्ट प्रोटेस्ट का तो नहीं आया, लेकिन एक चीज को आप समझ सकते हैं कि किसी भी देश में वहां के जो जनता होते हैं वो अपनी सरकार के साथ 100% अग्री कभी भी नहीं करते हैं। इस चीज को आप समझ सकते हैं भारत के एग्जाम्पल की मदद से कि चाहे सरकार जिसकी भी रहे, जो कॉमन सिविलियंस होते हैं उन्हें नाराजगी होती ही होती है अपनी सरकार से। उसके बाद Israel और Iran में रिलेशन खराब होने के एक जो सबसे बड़ा वजह है वो ये है कि Iran न्यूक्लियर एनरिचमेंट करना चाहता है, यानी कि Iran न्यूक्लियर मिसाइल डेवलप करना चाहता है। और बीते कुछ समय में बेंजामिन नेतन्याहू ये पब्लिकली एक्सेप्ट किए हैं कि Israel का अगर आज के देश में कोई सबसे बड़ा दुश्मन है तो वो है Iran. और 1979 के बाद Israel और Iran के बीच में रिलेशन और भी खराब हुए हैं। बाई एनी चांस अगर Iran न्यूक्लियर वेपन डेवलप कर लेता है तो जो मिडिल ईस्ट का पॉलिटिक्स है वो कंप्लीट तरीके से बदल जाएगा। और उसके बाद Iran बहुत हद तक यूरेनियम को एनरिच कर लिया है और ये बाकायदा आप लेटेस्ट आर्टिकल देख सकते हैं इसी साल के जनवरी फरवरी के महीने में, जहां पे ये बताया जा रहा है कि Iran उस हद तक यूरेनियम को एनरिच कर लिया है जिस हद तक किसी भी वेपन में उसका इस्तेमाल किया जा सकता है। और उसके बाद बहुत बार Iran के न्यूक्लियर फैसिलिटीज के ऊपर अटैक हुए। कहने का मतलब है कि Iran को पता है कि वो यूरेनियम एनरिचमेंट कर रहा है और साथ में उसे ये भी पता है कि Israel हो गया या यूरोपियन कंट्रीज हो गया प्लस यूएसए हो गया, ये सारे के सारे देश कभी नहीं चाहते हैं कि Iran अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम में आगे बढ़े। तो कहने का मतलब है कि अगर कोई भी काम Iran कर रहा है, खास करके अगर यूरेनियम एनरिचमेंट का, तो ये भी प्रॉपर तरीके से अपने प्रिकॉशन को लेके काम कर रहा होगा। और उसके बाद बीते कुछ सालों में जिस तरीके से Iran, रशिया, चाइना ये सब क्लोज आए हैं, कहने का मतलब है कि एक ग्रुप क्रिएट हो रहा जिन सभी ग्रुप में एक चीज कॉमन है कि उनका जो रिलेशन है वो यूएसए के साथ अच्छा नहीं है। तो ये भी एक बहुत बड़ा वजह है कि क्यों Iran को कम करके देखना किसी भी तरीके से Israel, यूएसए और यूरोपियन कंट्रीज के लिए सही नहीं है। और उसके बाद इसमें कहीं से कोई दो राय नहीं है कि जिस तरीके से 7 अक्टूबर को हमास ने Israel के कॉमन सिविलियंस को टारगेट किया, उसे कोई भी कभी भी जस्टिफाई नहीं कर सकता है। लेकिन उसके बाद जिस तरीके से बेंजामिन नेतन्याहू और इनकी टीम गजा में अटैक कर रहे हैं, जहां पे हम कह सकते हैं कि कम से कम मोर देन 35,000 लोगों की इसमें जान गई है, तो सेल्फ डिफेंस के नाम पे अब बेंजामिन नेतन्याहू और इनकी टीम जेनोसाइड कर रहे हैं, जिसको कि मल्टीपल टाइम्स यूनाइटेड नेशन में भी एक्सेप्ट किया गया। हालांकि इस इंसिडेंट के बाद हम कह सकते हैं कि मोर देन 90% यूनाइटेड नेशन एक फेल्ड ऑर्गेनाइजेशन है और ये सिर्फ उन्हीं देशों के सामने स्ट्रांग होकर खड़ा हो सकता है जो देश खास करके न्यूक्लियर पावर नहीं है। Iran से चाइना बढ़ चढ़कर ऑयल परचेज करता है। वहीं दूसरी तरफ रशिया के ऊपर भी इतने सारे सैंक्शंस लगा दिए गए हैं, लेकिन फिर भी यूएसए कभी भी डायरेक्टली उस तरीके से अपोज नहीं करता है रशिया को जिस तरीके से अपोज वो ईरान को करता है। तो उसके पीछे का भी एक सिंगल मोस्ट रीजन है, वो ये है कि आज भी रशिया इतना स्ट्रांग है कि वो डायरेक्टली यूएसए को चैलेंज कर सकता है। और ये भी बहुत बड़ा वजह है कि क्यों ऑलमोस्ट हम कह सकते हैं कि रशिया यूक्रेन वॉर में यूक्रेन को इतना डैमेज हो गया है कि अगर सिर्फ वो उस वॉर डैमेज से निकलते निकलते ना जाने कितने साल यूक्रेन को लग जाएंगे। और उसके बाद बहुत सारे जो एक्सपर्ट्स हैं जो बेंजामिन नेतन्याहू को जानते हैं, उनका ये कहना है कि जिस तरीके से गजा में या ईरान के साथ टेंशन को बेंजामिन नेतन्याहू और उनकी टीम ने बढ़ाया है, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ बेंजामिन नेतन्याहू अपने इमेज को विद इन Israel और आउटसाइड Israel भी कुछ इस तरीके से दिखाते, दिखाना चाहते हैं कि बेंजामिन नेतन्याहू एक काफी स्ट्रांग लीडर हैं और ये उन सब देशों के साथ कभी भी कॉम्प्रोमाइज करने को नहीं सोचेंगे जिनका रिलेशन Israel के साथ अच्छा नहीं है। और उसके बाद ये बार-बार नाजी जर्मनी के द्वारा जो टारगेटेड तरीके से ज्यूइश के ऊपर जेनोसाइड किया गया था, उस एग्जाम्पल को ये बार-बार कोट, कोट करते हैं। एक चीज का ध्यान रखा जाए कि कभी भी अगर कोई लीडर बार-बार हिस्टोरिकल इवेंट्स को आपको याद दिलाता है तो कहीं ना कहीं वो लीडर अपने इमेज को प्रेजेंट टाइम में काफी स्ट्रांग दिखाता है। जो चीज पास्ट में था उसका होने का एक अलग कारण था, एक अलग सर्कमस्टांसेस था, और जो चीज आज हो रहा है इसका एक अलग सर्कमस्टांसेस है और समय है। तो इन अ वे हम कह सकते हैं बहुत हद तक कि बेंजामिन नेतन्याहू अपने आप को या अपने इमेज को स्ट्रांग दिखाना चाहते हैं, जिसके कारण ये बहुत हद तक हम कह सकते हैं कि जो कॉमन सिविलियन हैं Israel के, उनके फ्यूचर को ये डार्क में डाल रहे हैं। ऐसे आपको बहुत सारे मल्टीपल आर्टिकल्स मिल जाएंगे, रिसर्च पेपर मिल जाएंगे जो बता रहा है कि बेंजामिन नेतन्याहू चाहते हैं तो हमास के साथ ये कॉन्फ्लिक्ट को शायद पहले महीने में ही रिजॉल्व कर सकते थे। तो अगर हम इस वीडियो को कंक्लूड करें तो कुछ इस तरीके से हम समझ सकते हैं कि ईरान के पास एक फुल फ्लेज आर्मी का टीम है, जिनके पास इंटेलिजेंस भी है, जिनकी ट्रेनिंग भी अच्छी है, और ईरान को पता है कि न्यूक्लियर एनरिचमेंट कैसे होता है। तो इन अ वे अगर ईरान से डायलॉग और Diplomacy का इस्तेमाल ना किया जाए तो कहीं ना कहीं मिडिल ईस्ट में जो कॉन्फ्लिक्ट है वो आगे बढ़ेगा और जिसके कारण ग्लोबल टेंशन बढ़ेगा। और एक जो सबसे बड़ा इंपैक्ट पड़ने वाला है वो ये है कि कॉन्टिन्यूअस सप्लाई ऑफ एनर्जी, यानी कि पेट्रोलियम या पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स का अगर सप्लाई रुकता है तो डेफिनेटली उसके कारण जो कीमत है सामानों का वो बढ़ेगा। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.